जार्खनी चार दिलीनी साथ अनी हर्याणानी दस बैठकोपर मद्दान योजावाजे रहुजे छट्था तबत्तामा दिलीनी तमाम साथ बैठकोपर सहित कुल अगने साइंट बैठकोपर मद्दान धश्चे जेमा 900 अगने हैसी उमेदबार छुटणी मैदान माशे जोके अतबत्तामा कॉंग्रेस ना जूती रादिती सिंधिया भाजितना मेनका खादी सहित अखिलेश्ट यादव दिनेश्ट लाल वियादव निर्भुवा रीटा बाउगना जोशी मिनाक्षे लेकी मनुस्तिवारी अजेमाकान धिला दिक्षित गउतं घंबिर जिवा त धेक दागी उमेद्वारोंने एतिकीट आपीशे कि अज़ मुद्धि वाचित करमाटे दिली थी चाननी चोक्ति मारा समध्य ताश्रीन गुपता अमारी सथ ही जुड़ाएगा अचे अश्मिनी जानना चाहेंगे कि आज जो लोकसभा का चुनाव है वहां का जो माहौल है वो तमाम दर्शकों को आप दिखाएंगे पोलिंग अपसे कुछ देर में शुरू होने वाली है और दिल्ली लोकसभा चुनाव की अगर हम बात करें तो बड़ा ही दिल्चस्प मुकाबला इस बार यहां पर है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से लगातार हम लोग देख रहे थे कि कॉंग्रेस और आम अपनी पार्टी में गड़बंदन की खबरे आ रही थी कईवर दोर की बाचीत भी हुई आखिरकार गड़बंदन नहीं हुआ तो अब जनता ये भी जानना चाहरी है कि इसका फाइदा होगा या नुकसान होगा और फायदा होगा तो किसको होगा फायदा है इसके अलावा अगर हम ओवराल इन चुनावों की बात करें तो बहुत सारे मुद्दे यहां पर हैं आम आपनी पार्टी एक तरफ पूर्णराज्य का मुद्दा लेकर के आ रही है तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के जो दूसरे मुद्दे हैं जिनमें की सीलिंग है इसके अलावा जो पॉल्यूशन है दिल्ली का दिल्ली में जो बिजली पानी का इशू है साती साथ लोग राष्ट्ये मुद्दों पर भी इस बार वोड कर रहे हैं राष्ट्ये सुरक्षा को लेकर के इस बार ल उम्मीदवार हैं उन पर आरोप लगाया कि उनके नाम के पर्चे यहां पर बटवाये गए जिन पर उनके बारे में कई सारी बाते लेकी हुई थी जो उम्मीदवार नौर्थीस दिल्ली से हैं शिराद दिक्षित उन्होंने कल अरविंद के जरिवाल पर यह आरोप लगाया क कि वो उनके बारे में ये अववा फैला रहे हैं कि वो अस्पताल में भरती हैं तो हम लगातार देखते आ रहे हैं कि कई सारे आरोप प्रतेरोप यहां पर लगे हैं बहुत जादा हैपनिंग दिल्ली के राजनी थी जब से यहां पर कोड़ा पंड़क लगा हुए जब से पास सही लगातार यहां के राज़ीते में कुछ ना कुछ उतल पुतल मची हुई है कई सारे लोग पारटी छोड़ करके दूसरी पारटी जोईन कर रहे हैं आमाधी पारटी के कई विधायक जो है वो बीजेपी जोईन कर चुके हैं तो कह सकते हैं कि जब से उस जनाओं की दिल्ली में हुई है तब से कुछ ना कुछ यहां पर लगा हुआ और इसी वज़े से देश भर की निगाहें दिल्ली पर है कि आकिरकार दिल्ली में जो वोटिंग हो रही है किस तरफ जनता जाती इन तमाम चीजों का असर जनता पर क्या पड़ता है और उसका रिजल्ट क्या लाता है इस तमाब सभी लोग की निगाहें इसलिए दिल्ली पर लगी हुई है बिल्कुल अश्मिन यह भी चाहेंगे कि वहाँ पर पॉलिस बंदबस्त कैसा है क्योंकि दिल्ली बैठक बहुत महतपूर बैठक है इसलिए बोलते है कि वहाँ पर जो पूरा जहां जहां पर जो चुनाव केंदर जहां पर बनाये हैं मदान केंदर है उसके आज़ पास पूलिस का घेरा है साती साथ हम आपको बताएं कि जो पोलिंग जहां पर जो लोग करने आएंगे उनको भी इस बार कई तरह की सुवधाएं दी जा रही हैं लोगों के लिए जो पोलिंग सेंटर हैं वहाँ पर ठंडे पानी की वबस्ता की गई कि दिल्ली में इस समय गर्मी बहुत जादा है 40-45 दिगरी के उपर पारा पहुंच रहा है तो चुनाव आयोक को इस बात की भी चिंता है कि हो सकता है गर्मी की वज़े से लोग एक बार के लिए ना आना चाहें तो इसलिए तमाम सुधाएं वोटर्स को दी जारी हैं जो दिव्यांग वोटर्स हैं उनके लिए पिक एंड ड्रॉप की विवस्ता की गई है गारी उनके घर जाएगी अगर वो फोन करेंगे इसलिए पकादा हल्पलाइन नंबर यहां पर जारी किये गए है कि अगर किसी को भी गारी और मदान केंदर पर ड्रॉप करेंगे और वापस उनके घर लेकर जाएगी यह सारा इंतिजाम चुनाव आयोग की तरफ से किया जा रहा है ताकि लोग जो है किसी पार्टी के भैकावे में ना आए क्योंकि अक्सर यह देखा जाता है तमाम चुनावी पार्टिया जो होती उनके जो वालेंटियस होते हैं वो लोगों को लेकर के जाते हैं तो ऐसे में एक तरह का ऐसान एक तरह का उन लोगों के उपर लोगों को एक फेवर मिलता है तो वो ना हो तो इसलिए इस बार चुनाव आयोग नहीं यह विवस्ता की है कि वो दिव्यांग वोटर्स के पॉलिंग बूद बराएगा है पॉलिंग बूद कुछ ऐसे सलट किये गए जिनको सजाय गया है गुबारे वहां पर लगाए गया है तो कोशिश लगातार की जारी है लगातार कई तरह के कल्चरल शोज भी हो रहे है थाकि लोगों को वोट डालने के लिए आगे बढ़ाने क के लिए प्रेद किया जा सके तो लगातार हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि जादस जादा जो पोलिंग परसेंटेज उसको बढ़ानी की कोशिश लगातार की जारी कि दिल्ली में आप आम तो पे देखा जाता है कि लोग खासकर जो पॉश इलाके है वहां पर लोग घरो के जो लोग हैं वो थोड़ा आराम से सोकर उटते हैं लेकिन अगर बात की जाए मौसम की तो मौसम आज दिल्ली वालों को ये कह रहा है कि घर से निकलिए और मतदान कीजिए और सारा दिन आज का जो मौसम है वो इसी तरह से बना रहेगा हवा चलती रहेगी और बारिश भ संदीप दिक्षित को पठखनी देकर महेश गिरी ने सत्ता पर कबजा किया था और इस बार जो मैदान में है वो गौतम गंभीर है साथी साथ आतिशी मरलेना और अर्विंदर सिंग लवली है और माना ये जा रहेगी यहां पर इस सीट पर जो मुकाबला है वो त्रिकोणी है शुक्रिया जानकारी के लिए तो जिरीते बात करिया मरा समदता है खास तो तेवो जनावीची के खुबच टांकांटे की टकर जो आमन वनेची कान के गौतम गंभेर आवखते मैदान मां चे अपने जनावीशों के साथ राज्यों नी अगने साइट बैठक पर मदान थ भावी आजी एवी एम मासल थाशे त्यारे तरीके दरीक पड़ेपणी माहीती पहुचण माटे तमाम रिपोटर्स समारते आप पहुची काया चे आपने जनावीशों के जार्खन नीचा दिल्लीनी साथ बैठक पर आची मद्दान थाशे अनि हर्याणानी दस बैठक पर म मद्दान थवा जे रहोची त्यारे मद्दारों माप्रम भारे हर्श्रों लास जो मने रहोची आपने जनावीशों के टूकस समयमा मद्दान मद्दारों ते आवी पहुच्छे पोलिंग गुथू पर अनि चाहते तेवो मद्दान नू प्रारम कर्षे तो चुटणेनों वातरानों हवे चरम सिमाय पहुची गऊची पांच चरणों नू मद्दान समाप्त थे गऊची ने आजे छटा तबकानों मद्दान छे जे माँ यूपी नी चौद पश्चिम बंगानी आठ अमपी औनी बिहानी आठ जार्खण नी चाहर दिलीनी साथ ह तो चुटणी मैदान मा उत्राची आठ बंगानी चाहर दिलीनी तमाम साथ बैठक साइथ कुल अकने साहीट पैठक उपर आजे मतदान थशे साथी जुवात क्रमावेत नौसोने अगने हैसी उमेद्वार चुटणी मैदान मा उत्राची आठ बंगानी तो आजेंके विस्तार्थी माईत अप्शमारा समधता हीते इन विटलानी मारे साथ जुडाएगाची लाईव दिल्ली मा समय वोट करवा पहुच्वाँनाची आश्कूल नी अंदर स्वामी डयानन सर्वोदे कन्याविध्या ले सवार्थीज साथ वागे जारे मद्दान सरू थे यू ते वोट आपा माँटे पहुची रहा चे लगबग साड़ा साथ नो समय असे के गउतम गंबिर जे पूर्वी दिली ती बीजे पीना उमेद्वार चे ते आहीं वोट आपा माँटे पहुच्छे आतमें काउंटर पर जो ही सकोचो के वहली सवार्थी जो लोगों जे चे टे लिस्ट मां पोतानों नाम सर्च करी रहा चे आने आया थी परची लईने ते स्कुल नी अंदर वोट आपा माटे जाई रहा चे अहला कि साथ बैटकों नी बात करिये दिली नी तो साथ मां थी आ नवी द बैटकों नी बात करिये तो बैटकों नी बात करिये तो 2004 मा बीजे पी ये साथ बैटकों पर कपजों जमावी हो तो पन्म आ वकते त्रिकों जंग जरूर चे गत au 2020 पन्म त्रिकों जंग जथी बात करिये तो आ वकते क्याक ने क्याक ने क्या कोंवरेशन ने आमाजबी पारटी ना वोटर्स एक छे जेती दली तने मुस्लिम मतों मा अगर विभाजन तसे तो क्या कनी कहा है सीधो फाइदों तेनों बीजेपी ने जरूर ज़ुआ मरसे पर केटलिक बैठों को एवी छे जिया कडी टक्कर जरूर ज़ुआ मरी रही छे जिमके गौतम गंबीर जिया ती चुटनी ना मेडान मा चे पुर्वी दिल्ली नी बात करिये तो त्या आमादमी पार्टी थी आती सी छे ते कडी टक्कर आपी रही छे बीजी तरफ बात करिये तो बेजार चौदना अगर परी नामों ने ध्यान मा राके तो दिल्ली नी साथ बैठकों मा भले त्रिकोनियों जरूर अतो पन चुपनी नी बात करिये तो दिल्ली नी साथे बैठकों मा राके तो चुपनी नी बात करिये तो दिल्ली नी साथे बैठकों मा राके तो चुपनी नी बात करिये तो दिल्ली नी साथे बैठकों मा राके तो चुपनी नी बात करिये तो दिल्ली नी साथे बैठकों मा राके चुटनी खुबज रस्प्रद रेसे पर सू फरी एक वार दिली नो दिल प्राम मिनिस्टर नरिंद्र बोधी नो साथ हापे छे के पचीस साथ माती किकलिक बैठा को पर कॉंग्रेस के आमाती पार्टी बाजी मारे छे ते तो चुटनी ना परी ना मज बतार से पर क्याकने क् लिए तो मत्दान सरूत है चुकी उचे लोगों उस साथ ही वहली सवारेज लामी लामी लाइन लगाडी ने पहुंची रहे आच है त्रीवीस में जा रहे हैंगे अब बदला आबार